मेरा नाम तोताराम है। मैंने एक तोता पाल रखा है। मैंने उसका नाम तोतोचान रखा है। मेरा तोता कुतर कुतर कर फल सब्जी खाता है और सबकी बातें रट जाता है। मेरी वार्षिक परीक्षा नजदीक थी। मैं चिंतित था। साल भर में खुले तोते की तरह उड़ता रहा था। अब परीक्षा मुझे तोतोचान की तरह पिंजरे का तोता बनाना चाहती थी। मैं टहल टहल कर उत्तर याद कर रहा था। तोतोचान वहीं था। तोतोचान मेरे जवाब को रटकर दोहराने लगा। मुझे लगा तो ऐसे मैं भी परीक्षा में ऊंची उड़ान भर सकता हूँ। मैंने कई उत्तर तोते की तरह रट लिए। जब मैं पेपर में बैठा और प्रश्नपत्र मेरे हाथ आया तो मेरे तोते उड़ गए। जो मैंने रटा था प्रश्न उससे अलग थे। परीक्षा में जो टीचर आए वे चील की तरह हम पर नजर गड़ाए थे। एक बार मैंने उनकी नजर बचाकर अपनी गर्दन घुमाई तो उन्होंने टोका, तोते की तरह गर्दन मत घुमा। मैं बहुत उदास हो गया। मुझे अपनी दशा पिंजरे के तोतोचान जैसी लगी। कुछ देर के लिए टीचर क्लास से बाहर गए और दूसरी मैडम क्लास में आ गईं। उन्हें देखते ही सभी बच्चे आपस में टाएं टाएं करने लगे। बाद में जब मैडम जोर से बोली तो सब चुप हो गए। मैंने मैडम से दो सवाल पूछे। उन्होंने मुझे सवाल समझा दिए। तब मुझे समझ आया कि प्रश्न तो वही हैं जो मैंने याद किए थे, बस परीक्षक ने कान घुमाकर पकड़ लिए थे। टीचर के जरा से अपनेपन से मेरे दिमाग का पिंजरा खुल गया और मेरे विचारों को पंख मिल गया। मैंने अपना पेपर अच्छे से किया। परीक्षा खत्म होने पर क्लासरूम के बाहर मेरा मित्र मुन्ना मुझे मिला। उसकी गर्दन तोतोचान की तरह लटकी थी। मैं समझ गया था कि पेपर ने उसके तोते उड़ा दिए हैं। यार पास हो जाएगा कहकर मैं तोते की तरह उड़ता हुआ अपने घर आ गया और तोतोचान के साथ खेलने लगा।